जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए जानते हैं देवी सत्यभामा के बारे में। ऐसा माना जाता है कि देवी सत्यभामा पूर्व जन्म में एक नाग कन्या थी और वह श्री राम की पत्नी बनते बनते रह गई थी। तो कैसे घटना घटी थी और कब घटी थी, चलिए जानते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के महान चरित्र एवं एक पत्नी व्रत होने के बारे में हम सभी जानते हैं। वह महान योद्धा और दृढ़ चरित्र वाले थे, लेकिन कम लोगों को मालूम होगा कि एक बार वे भी माया के फेर में पड़कर चरित्र और एक पत्नी व्रत रहने का संकल्प खोते खोते बचे। उस समय उन्हें उनके ही महान भक्त संकट मोचन हनुमान जी ने उबारा था। वास्तव में हनुमान जी ने आम लोगों एवं अपने भक्तों को ही नहीं बल्कि अपने आराध्य भगवान श्री राम को भी बार बार गंभीर संकट से उबारते रहे थे। एक बार हनुमान जी ने उनके आरे समय में मदद की, वरना माता सीता के अलावा श्री राम की एक और पत्नी हो जाती। तो चलिए जानते हैं कि ये कब की घटना है। युद्ध में रावण ने अपने भाइयों अहिरावण और महिरावण को राम लक्ष्मण का हरण कर उनकी हत्या करने का निर्देश दिया था। तब रावण के दोनों मायावी योद्धाओं ने मूर्छित कर राम और लक्ष्मण जी का अपहरण कर लिया था। ऐसे में हनुमान जी उनको बचाने के लिए सामने आए। पहले उन्हें अपने ही पसीने से पैदा हुए पुत्र मकरध्वज से युद्ध करना पड़ा। उसको हराया और उसे भी भगवान राम के सहायकों में शामिल कर लिया। अहिरावण और महिरावण राम और लक्ष्मण की बलि देना चाहते थे, पर हनुमान जी ने उनकी पूरी सेना का सफाया कर दिया। उस दौरान नाग कन्या चित्रसेना, जो भगवान राम पर मोहित थी, से हनुमान जी की मुलाकात हुई, जिन्होंने उन्हें अहिरावण के मौत के राज बताया। पांच जगह पर स्थापित स्थापित दीपकों को एक ही समय में बुझाना था और तब हनुमान जी ने पांच रूप धरे और पंचमुखी हनुमान का अवतार हुआ। महिरावण भी महाबलशाली था। उसे और उसकी सेना को खत्म करना आसान नहीं था। जैसे ही हनुमान उन्हें मारते, वह फिर से सेना का पांच गुना ज़्यादा कर देता था। इस बार भी चित्रसेना ने भगवान राम और हनुमान जी की मदद की और राम ने हन महिरावण और उनकी समस्त सेना को मार गिराया। चित्रसेना विष्णु जी की पुजारी थी और विष्णु के पुरुष रूप राम को पति रूप में पाना चाहती थी। युद्ध के बाद उसने माया जाल फैलाया और श्री राम को इसमें फंसाकर अपने पलंग पर बैठा धोखे से बैठाकर बरमाला पहनानी चाहिए। तभी हनुमान जी पुनः भगवान राम के संकट मोचन बनकर सामने आए और उन्होंने एक भबरे के रूप में धरकर पलंग को काट दिया। पत, और इसके साथ ही चित्रसेना के मायाजाल को भी काफ़ी हद तक समाप्त कर दिया। चित्रसेना इससे बहुत क्रुद्ध हो गई और उन्होंने इसे अपना और भगवान राम का अपमान बताकर हनुमान जी को श्राप देना चाहा, पर तब तक भगवान राम का सम्मोहन भंग हो चुका था और उन्होंने चित्रसेना से हनुमान को माफ़ करने को कहा। इसके साथ ही उन्होंने अपनी एक पत्नी धर्म से बंधे होने का संकल्प दोहराया और चित्रसेना के क्रोध को शांत करने के लिए द्वापर में पत्नी रूप में स्वीकार करने का वचन दिया। वही चित्रसेना द्वापर में सत्यभामा के रूप में भगवान श्री कृष्ण की पत्नी बनी। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए जानते हैं देवी सत्यभामा के बारे में। ऐसा माना जाता है कि देवी सत्यभामा पूर्व जन्म में एक नाग कन्या थी और वह श्री राम की पत्नी बनते बनते रह गई थी। तो कैसे घटना घटी थी और कब घटी थी, चलिए जानते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के महान चरित्र एवं एक पत्नी व्रत होने के बारे में हम सभी जानते हैं।